नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों, आप में से कई लोगों ने ये सवाल किया था कि कितने बार जो है दुर्गा पूजा के दौरान आरती करना चाहिए और किस प्रकार से वो आरती करना चाहिए और जो विस्तारित रूप से जो आरती होती है वो भी कैसे होगी। तो मैं यहाँ पर आज आरती के बारे में यानी कि संक्षिप्त और धूप आरती के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। विस्तारित आरती के बारे में मैं आपको दूसरे एक वीडियो में बताऊँगा, जहाँ पर मैं बनारस में देखे देवी मंदिर की एक आरती की जो मतलब वहाँ पर जिस तरीके से, वहाँ पर जिस नियम के साथ जो आरती की जाती है वही मैं आप लोगों को बताऊंगा। वो मैं विस्तारित आरती वाले जो वीडियो है वहाँ पर मैं आपको बता दूंगा। आज मैं जो है धूप आरती यानी कि संक्षिप्त आरती को लेकर ये वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए, संक्षिप्त आरती यानी कि धूप आरती आप बोल सकते हैं एक प्रकार से। तो धूप आरती में धुनुची धूप और पंचदीपक ये दोनों चीज़ बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोग कपूर से यानी धूप और कपूर से भी करते हैं। अब मैं उन्हें नहीं कह सकता कि मत करिए, पर जो है धुनुची धूप और दीपक ये दोनों ही ज़रूरी होता है। कपूर को जो है ना, जब आप धूप दीप दोनों से नहीं कर पा रहे हैं तभी जो है कपूर का इस्तेमाल होता है जब आप संक्षिप्त आरती कर रहे हैं। वैसे विस्तारित आरती में भी कपूर के आरती किए जाते हैं। असल में क्या होता है, भगवान को ना सुगंध बहुत प्रिय होते हैं, तो आप धूप दीप के बाद अगर कपूर के आरती से भी जो है संक्षिप्त आरती में उसका प्रयोग करते तो सही है, पर केवल जो है धूप के बाद कपूर का आरती नहीं करना चाहिए अगर आप संक्षिप्त आरती या फिर धूप आरती कर रहे हैं तो। ये मेरा मानना है और जहाँ तक मैंने देखा है, मैंने पढ़ा है, मुझे लगता है कि अगर आप धूप दीप से आरती नहीं कर पा रहे तो ही आप कपूर से केवल आरती करिए, पर धूप आरती जब कर रहे हैं तो उसमें आपको धुनुची धूप के साथ दीपक का आरती करना ही चाहिए। उसके साथ अगर चाहे तो कपूर के आरती आप कर सकते हैं। मैं ज़्यादातर जिस तरीके से संक्षिप्त आरती या धूप आरती क्या करता हूँ उसमें जो है मैं धुनुची धूप और दीपक का ही आरती करता हूँ। कई समय जो है मैं विस्तारित आरती भी नहीं करता हूँ, साढ़े आरती यानी कि संध्या की आरती, पूजा आरती, जो साढ़े आरती होते हैं वो साढ़े आरती मैं धूप आरती के माध्यम से ही करता हूँ, क्योंकि धूप आरती एक संपूर्ण आरती है। अगर आप जो है धुनुची धूप से, पंच दीपक से और प्रणिपात के साथ आप ये आरती करते हैं तो अगर आप जो है इसमें से कुछ चीज़ें, कई लोग होते हैं ना अपनी सुविधा के अनुसार जो है उसे और शॉर्ट कर देते, तो ऐसा करने से जो है ना उसकी पूर्णता खंडित हो जाती है। तो इसलिए जो है दोस्तों, आप अगर संक्षिप्त आरती या धूप आरती कर रहे हैं तो आपको धूप और दीप इन दोनों चीज़ों का ही उपयोग उसमें करना है। अब विषय आ जाता है कि आपको कितनी बार ये आरती करना होगा। तो दुर्गा पूजा की आप हर उपचार में आरती कर सकते हैं। वैसे मंगल आरती आपको करना है, पूजा आरती आपको करना है, मध्याह्न आरती आपको करना है, आपको संध्या के समय आरती करना है, चाहे आप धूप सेवा कर रहे हैं, भोग सेवा कर रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं आपको उसमें आरती करना चाहिए। पर हर जो आ, मतलब एक उपचार होता है उसके साथ भी दुर्गा पूजा में आरती किए जाते हैं। जैसे मान लीजिए कलश स्थापना हो गए, एक आरती करना होगा। जैसे संकल्प लेने के बाद माँ को विराजने के लिए उनके एक प्रकार से धूप दीप से ही आरती होती है, उनके प्राण प्रतिष्ठा बोल सकते हैं आप, क्योंकि धूप को प्राणवायु स्वरूप और दीप को जो है ज्योति स्वरूप, माँ के त्रिनेत्र के स्वरूप माने जाते हैं, क्योंकि दीप में ज्योति होता है। तो उस प्रकार से उस प्रार्थना के साथ आरती करके जो है ना माँ को विराजने के लिए कहा जाता है। वहाँ पर जो है माँ को कहा जाता है कि हमारी जो नवरात्रि पूजा है इतने दिनों तक हम नौ दिन तक कर रहे हैं, आप यहाँ पर विराजिए माँ। कलश के समय भी आरती एक बार करना होगा, संकल्प लेकर माँ को इस तरीके से विराजने के लिए, यानी कि माँ के सर्वेंद्रिय वहाँ पर स्थितिकरण के लिए जो है ना यह आरती की जाती है। इसके बाद जो है जैसे षोडश उपचार की पूजा विधि होती है तो उसमें भी आरती करना होता है। श्रृंगार करके एक बार अगर हो सके तो आरती करना होता है। भोग चढ़ाकर जैसे तो भोग आरती होती ही है। उसके साथ जो भी सारे उपचार, जैसे कि जो नवपत्रिका जो लोग रखते हैं तो नवपत्रिका स्थापन के बाद भी आरती होता है। तो आरती जो है दुर्गा पूजा की एक मेन विषय है। हर जो उपचार है वो अपने आप में एक पूर्ण उपचार होता है और उस पूर्ण उपचार को करने के बाद जो है ना धूप दीप से कम से कम आरती करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी जो है वो उपचार पूरे रूप से पूर्ण होता है, वो संपूर्ण होता है। तो इसलिए जो है आप कोशिश करिए कि जितने भी उपचार आप कर रहे हैं, चाहे आप पूजा विधि कर रहे हैं, चाहे आप माँ का श्रृंगार कर रहे हैं, कलश स्थापना के बाद आरती करना ज़रूरी होता है, उसके बाद संकल्प लेने के बाद एक बार जो है आरती करना ये ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें ना एसेंशियल होते हैं। वैसे देखा जाए तो चार आरती मुख्य रूप से करना ही होता है, जो कि मंगल आरती हो गया, उसके बाद जो है पूजा आरती हो गया, उसके बाद जो है मध्याह्न आरती हो गया और उसके बाद संध्या आरती। इसमें मंगल आरती और जो मध्याह्न आरती है वो आप धूप आरती से कर सकते हैं, बाकी दो आरती भी आप धूप आरती से कर सकते हैं, यानी कि जो पूजा आरती है और जो संध्या के आरती। पर मूल रूप से पूजा आरती और संध्या आरती जो है वो थोड़ा विस्तारित रूप से किए जाते हैं, तो उसमें पंचोपचार या फिर ऐसे सप्तोपचार या कई और उपचारों की प्रयोग किए जाते हैं। तो ये हर किसी के अपने अपने थोड़ा पसंद पर निर्भर करता है। पर धूप आरती जो है ना, धूप दीप से अगर आप आरती करते हैं तो वो भी पूर्ण आरती है, तो इसे आपको और संक्षिप्त नहीं करना है। यही एक संक्षिप्त आरती विधि है, अर्थात धूप जलाकर, धुनुची धूप जलाकर और दीप जलाकर जो आरती होती है वही एक संक्षिप्त आरती या धूप आरती विधि है। उसे और संक्षिप्त करने की आप कोशिश मत कीजिएगा दोस्तों, ये मेरा आपसे निवेदन है। अगर आप कपूर से आरती करना चाहते हैं तो इसके साथ भी आप कपूर से आरती कर सकते हैं। वैसे विसर्जन के समय भी, विसर्जन के समय भी जो है ना आरती करने होते, जब आप जो लोग दर्पण में विसर्जन कर रहे हैं उसमें जो है उसके बाद भी एक बार आरती होती है। कलश को कलश को जब होता है ना दशमी की सुबह की पूजा के बाद जब कलश को वहाँ से हटाया जाता है, अर्थात उतने दिनों तक तो जो है माँ वहाँ पर विराज रहे थे, तो उसके बाद माँ से क्षमा याचना करते हुए जो है कलश को हटाया जाता है। उसके बाद भी जो है एक बार आरती करना होता है। कलश के ए हटाने से पहले एक बार आरती करना होता है, बाद में एक बार आरती करना होता है। जब आप माँ को जो है ना, अगर आपने मूर्ति रखे हैं या फिर कलश भी आप जब लेकर जा रहे हैं तब भी आपको एक बार आरती करना चाहिए। और जहाँ पर यानी जलाशय में ले जाकर जहाँ पर आप विसर्जित कर रहे हैं वहाँ पर भी आपको एक बार आरती करना चाहिए। वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादातर जो आरती होते हैं ना उसमें धूप आरती ही ज़्यादा, यानी धूप दीप से आरती ही वहाँ पर ज़्यादा होती है, क्योंकि विस्तारित आरती तो इन सारी चीज़ों में करना संभव नहीं होता है। और इन सारी जो नियम है, इन सारे जो उपचार है, इसमें संक्षिप्त आरती करने के विषय में ही कहा गया है। कन्याओं को भी जब आप पूजन करवा रहे हैं तो कन्या पूजन में भी आपको आरती करना चाहिए, उसमें भी आपको धूप दीप आरती करना चाहिए दोस्तों। धूनो पुरानो अनुष्ठान अगर आप अपने घर पे करना चाहते हैं, जो मैं वीडियो में दिखाऊंगा आपको, वहाँ पर भी जो है आपको आरती करने के बाद ही धूनो पुराणों का अनुष्ठान जो है वो करना चाहिए। कई लोग जो है धूनो पुराणों के बाद भी आरती करते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो, पर ज़्यादा अच्छा होता है कि आरती के बाद जो है धूनो पुराणों या फिर आरती जिस समय कोई कर रहा है उस समय अगर कोई धूनो पुराणों का अनुष्ठान करता है तो वो और भी ज़्यादा अच्छा रहता है। मूल रूप से दुर्गा पूजा के हर उपचार, हर नियम, हर विधि में जो है ना आरती आपको करना चाहिए। अब ज़्यादातर लोग कर नहीं पाते, ये अलग विषय होता है, पर हर किसी चीज़ में आरती करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे महास्नान हो जाता है, महापूजा में जैसे महास्नान के बाद भी जो है ना आरती किए जाते हैं, तो आरती जो है आप बोल सकते हैं कि दुर्गा पूजा के हर नियम को, जो कि अपने आप में ही एक संपूर्ण नियम है, उसे पूर्ण करता है। तो आरती आप धूप दीप से जब संक्षिप्त आरती आप कर रहे हो उसे और संक्षिप्त ना करते हुए धूप और दीप, यहाँ पर अगरबत्ती या फिर जो है धूप बत्ती इनका प्रयोग मत करिएगा। धुनची धूप ही माँ की पूजा में आप इस्तेमाल करिएगा, राल गुग्गल के साथ कम से कम, और जो है तिल के तेल का या फिर घी के दीपक भी अगर आप चाहें तो आप जलाकर जो है माँ की आरती कर सकते हैं। अब आरती के निवेदन के विषय में जो चीज़ आ जाते हैं, आरती वैसे जो भी आरती आप करते हैं उसमें जो है ना सबसे पहले माँ को हमेशा आरती शुरू करने से पहले माँ को तीन गंध पुष्प जो है बेल पत्र के साथ माँ के चरण में या फिर कलश के ऊपर आपको चढ़ाने चाहिए। उसके बाद जो है कोशा कुशी का जल लेकर और गंध पुष्प लेकर जो है धूप निवेदन करना होता है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, आ, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा हो सके तो। आ, तो धूप को आपको जिस सबसे पहले जो है ना जल लेकर, जैसे इसमें जल नहीं है, मैं प्रतीक के तौर पर आपको दिखाता हूँ बस। तो जल लेकर सबसे पहले जो है ना ओम एतस्मै बं धूपाय नमः, एतस्मै बं आरात्रिक धूपाय नमः, एतस्मै बं आरात्रिक धूपाय नमः, एतस्मै बं आरात्रिक धूपाय नमः, ये कहते हुए जो है आपको सबसे पहले धूप प्रक्षण करना है। अब गंध पुष्प और अक्षत के साथ जो है एत गंध पुष्प ए नमः धूपाय नमः या फिर आरात्रिक धूपाय नमः। कुछ लोग धूपाय नमः भी बोलते हैं, कुछ लोग आरात्रिक धूपाय नमः भी बोलते हैं। तो मैं आरात्रिक धूपाय ही बोलता हूँ जब मैं आरती के लिए धूप जो है दे रहा हूँ, माँ को निवेदन कर रहा हूँ। तो इसके बाद कहा जाता है एतद अधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः, एतद संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्ये नमः। अब बोलना होता है ओम वनस्पति रसो दिव्य गंधाढ्य सुमनोहर मया निवेदित भक्ता धूप हयं प्रतिगृह्यतं एष अरात्रिक धूप श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य निवेदयामि। ये कहते हुए जो है ना अब हमें धूप लेकर आरती करना चाहिए और उसमें हमें बोलना चाहिए ओम वनस्पति रसो दिव्य गंधाढ्य सुमनोहर मया निवेदित भक्ता धूप हयंग प्रतिगृह्यतं एष अरात्रिक धूप श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै आघ्रपयामि। इस तरह से जो है ना दस बार हमें माँ की आरती करना है और उसके बाद जो है इस तरीके से हाथ धो लेना है। अब जो है दीप निवेदन करना है तो दीप निवेदन में आपको कहना है, आप चाहे तो पहले से भी जो है दीप निवेदन करके रख सकते हैं या फिर जो है आप आरती के बाद हाथ धोकर उसके बाद भी आप कर सकते हैं। तो इसमें बोलना है ओम एतस्मै बं निराजन दीपमालाय नमः, एतस्मै बं निराजन दीपमालाय नमः, एतस्मै बं निराजन दीपमालाय नमः, एतगंधपुष्प निराजन दीपमालाय नमः, एतद् अधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः, एतद् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। एष निराजन दीपमालाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै निवेदयामि। अब जो है दीप हाथ में लेकर जो है आपको बोलना है ओम ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा शिवा समाधात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते एष निराजन दीपमालाय श्री श्री भगवती दुर्गा देव्यै दर्शयामि। ये कहते हुए जो है ना दस बार आपको दीप भी नहीं लेना है और उसके बाद हाथ धो लेना है और उसके बाद सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। ये जो मंत्र है ये आपको यानी ये जो माँ के प्रणाम मंत्र है इसे आपको पाठ करना है, माँ को प्रणाम करना है और इसी तरीके से जो है ना संक्षिप्त आरती संपूर्ण होती है। तो दोस्तों ये आप लोगों का बहुत रिक्वेस्टेड वीडियो था तो मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया, यानी कि ये जो धूप आरती या संक्षिप्त आरती के ऊपर कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें से आप लोगों को कुछ सीखने को मिला या नहीं वो भी आप लोग मुझे बताइएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट के साथ साथ जो है इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।